हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। स्वागत है आपका आपके YouTube channel TargetwithRamakant में। डियर स्टूडेंट्स, आजकल हम लोग पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। यस, पिछले दस सालों में इस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं सारे के सारे हम लोग क्या कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। और इस सीरीज में अब तक हम लोगों ने सिक्स पार्ट क्या कर रखे हैं, डिस्कस कर रखे हैं। यस, पार्ट वन से लेकर के सिक्स तक हम लोगों ने क्या कर रखे हैं, सिक्स वीडियोस में डिस्कस कर रखे हैं। आज जो वीडियो नंबर आपका कौन सा है, सेवन है। ओके, और अब तक अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे तो प्लीज़ उन्हें क्या करिएगा, देखिएगा, क्योंकि पिछले दस सालों में जितने भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे सॉल्व कराए गए हैं। और एग्जाम के जो क्वेश्चन हैं यह सारे के सारे क्या क्वेश्चन जो होते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। बोर्ड एग्जाम में, में जाने से पहले आप अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो यह क्वेश्चंस आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कराने वाले हैं। और अगर अब तक आपने सॉल्व नहीं किए तो प्लीज़ सॉल्व करिए। एग्जाम में जाने से पहले ना सिर्फ साइंस के बल्कि बहुत सारे जो आपके सब्जेक्ट हैं सबके क्वेश्चंस क्या करिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करिए। तो फिलहाल साइंस के क्वेश्चंस मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ और साइंस में हम लोग केमिस्ट्री के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं एंड then after आगे के क्वेश्चन हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो साइंस में पिछले दस सालों में जितने भी क्वेश्चन आए हैं इस चैप्टर से हम लोग सॉल्व करने चल रहे हैं। तो अब तक अगर आपने वीडियोस को नहीं देखें तो देखिएगा, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा ताकि आगे के जितने भी चैप्टर्स हैं अगर उनके क्वेश्चंस कराए जाते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिलने में आसानी होगी। तो ओके, तो बिना देर किए आइए चलना, आइए क्वेश्चंस डिस्कस करना क्या करते हैं, शुरू करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, तो आज हमें डिस्कस करना है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करना है। And short answer type questions में अगर आप देखें तो शॉर्ट आंसर टाइप जो क्वेश्चन होते हैं ये आपके एग्जाम में फोर मार्क्स में आते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन के आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, फोर मार्क्स मिलेंगे। ओके, तो ये इनका वेटेज बहुत अच्छा होता है। तो अगर आपने क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व किया तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के कितने मार्क्स मिलेंगे, फोर मार्क्स मिलेंगे। ओके, तो चलिए क्वेश्चन देखिए, टू थाउजेंड एटीन में क्वेश्चन आया हुआ है। अगर आप यहाँ से देखें तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, write two characteristics of Mendeleev's original periodic table and write the name of element of second period. ध्यान से देखिएगा, write the name of element of second period. Okay, तो अब आपको जरा मैं समझा दूं। तो मेंडलीफ के ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल की बात चल रही है। ओके बेटा, मेंडलीफ के ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल की बात चल रही है। तो मेंडलीफ की बात करते हैं तो मेंडलीफ सबसे पहले आपने क्या करना है, मेंडलीफ तो हेडिंग डालना है, याद रखिएगा। एग्जाम में लिखने का तरीका होता है, ओके, एग्जाम में लिखने का तरीका होता है तो उसको अच्छे से लिखा करें। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे क्या, two characteristics of Mendeleev's original periodic table. Okay, ये आपका हेडिंग हो जाएगा। तो आप क्या करिएगा, ब्लैक पेन से क्या करिएगा, हेडिंग डालिएगा two characteristics of Mendeleev's original periodic table. Okay, and blue and black sketch से क्या करोगे, उसको अंडरलाइन करोगे। ओके, उसके बाद अपने आंसर्स लिखने शुरू करिएगा, जैसा कि यहाँ पर नहीं किया गया है। ओके, तो ये हेडिंग डालना बहुत इंपॉर्टेंट है, हेडिंग जरूर डालिएगा। ओके, तो अटेम्प्ट कैसे करेंगे वो भी मैं आपको क्या कर रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, क्योंकि ऐसे ही एग्जाम में क्वेश्चंस करके आ जाएंगे तो नंबर अच्छे नहीं मिलेंगे। ओके, तो देखिए पहला काम आपको क्या करना है, तो मेंडलीफ के पीरियोडिक, ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल की बात चल रही है, याद रखिएगा। तो मेंडलीफ के ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल जो था वह बेस था किस पे, तो आपको मैं बता दूँ जो पीरियोडिक टेबल है, पीरियोडिक टेबल जो बिगिनिंग के साइंटिस्ट थे, ठीक है, बिगिनिंग के जो साइंटिस्ट थे उन्होंने पीरियोडिक टेबल को एटॉमिक मास के बेसिस पर, किस पे, एटॉमिक मास, आपको पता है एटॉमिक मास को ए से रिप्रेजेंट किया जाता है, एटॉमिक मास के बेसिस पर आप देख सकते हैं यहाँ से एटॉमिक मास के बेसिस पर क्या किया था, अरेंज किया था एलिमेंट्स को उनके इंक्रीजिंग ऑर्डर में, एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या किया गया था, अरेंज किया गया था। जिसका एटॉमिक नंबर कम वो ऊपर, एंड जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ते जा रहे थे एलिमेंट्स के, उनको क्या किया जा रहा था, ऊपर से नीचे या लेफ्ट टू राइट रखा जा रहा था। ओके, तो मेंडलीफ का ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल भी में भी एलिमेंट्स को एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या किया गया था, अरेंज किया गया था। तो पहला पॉइंट्स क्या हो गया, मेंडलीफ का ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल का पहला पॉइंट्स क्या हो गया, elements are arranged in increasing order of atomic weight and that is atomic mass. आप मास लिख सकते हैं, वेट लिख सकते हैं, कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ओके, आगे देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स लिख रहे हैं तो कोई टेंशन नहीं होना है। तो पहला पॉइंट हो गया। दूसरा point, there are seven periods, there are seven periods and eight groups. Okay, अच्छा पीरियड को क्या बोलते हैं, पीरियड को क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल कॉलम जो होते हैं, हॉरिजॉन्टल कॉलम जो होते हैं, यानी कि इस तरह से जो चीज़ें थी उनको क्या बोला गया था, हॉरिजॉन्टल कॉलम बोला गया था, and this is known as period. क्या बोला गया था, पीरियड बोला गया था। एंड इस तरह से अगर अरेंज किया जाता है, वर्टिकल में अरेंज किया जाता है, तो इस तरह से जाएंगे तो क्या होगा, हॉरिजॉन्टल कॉलम होगा। एंड इसके जो नंबर्स थे कितने थे, one two three four five and six and seven, इस तरह से इसके नंबर्स थे। अच्छा, जब वर्टिकली आप आएंगे इस तरह से आएंगे one two three four five, इस तरह से आएंगे, तो जो इनके नंबर्स थे ऐसे करके वह कितने थे, एट थे। ओके, वर्टिकल कॉलम्स कितने थे, एट थे in the original periodic table. तो दो पॉइंट्स आपने डिस्कस कर लिए, मेंडलीफ के टू कैरेक्टरिस्टिक्स आपने आराम से डिस्कस कर लिए। पहला पॉइंट क्या था, मेंडलीफ के ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल को increasing order of atomic mass में क्या किया गया, अरेंज किया गया। एंड मेंडलीफ के ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल में सेवन पीरियड थे, how many periods, seven periods थे एंड एट, और एट क्या थे, एट वर्टिकल कॉलम्स थे, जो आपको नहीं भूलना है। दिमाग में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये मल्टीपल चॉइस में पूछा जा सकता है कि how many, how many periods and groups were present in Mendeleev's original periodic table. Okay, तो मेंडलीफ के पीरियोडिक टेबल में आप आसानी से इसे क्या कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, अब अगला हेडिंग देखिए, इसमें दो तरह के क्वेश्चन पूछा गया है। Write the name of elements of second period. Okay, तो सेकेंड पीरियड के एलिमेंट्स के नाम लिखने हैं। ओके, सेकेंड पीरियड के एलिमेंट्स के नाम लिखने हैं। तो मैं आपको पीरियोडिक टेबल दिखा देता हूँ, यहाँ से आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये आपका क्या है, पीरियोडिक टेबल। ओके, तो पीरियोडिक टेबल में आप, मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए पहला पीरियड है, पहले पीरियड में हीलियम और हाइड्रोजन दिया है, और क्या दिया है, हीलियम दिया हुआ। हाइड्रोजन एंड हीलियम जो है ये फर्स्ट पीरियड के मेंबर है। एंड सेकंड पीरियड में आपका कौन सा आ जाएगा, एल आई आ जाएगा, बी ई आ जाएगा, बी आ जाएगा, सी आ जाएगा, एन आ जाएगा, ओ आ जाएगा, एफ आ जाएगा एंड नियॉन आ जाएगा, एन ई आ जाएगा। तो these are, these are element of second period. Okay, these are elements of second period. Okay, आसान सा है, लिखने में कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, इसके एलिमेंट्स लिखने में कोई दिक्कत नहीं है सेकंड पीरियड। सो आप हेडिंग डालेंगे Second period elements. Okay, second period elements का लिखने के लिए, लिखने के लिए आपको क्या करना, कुछ नहीं करना। देखिए एटॉमिक नंबर लिख लीजिए, कितने, थ्री, एटॉमिक नंबर ऐसे लिख लीजिएगा। लिथियम से शुरू है, लिथियम का कितना होता है, three four five six seven eight nine और टेन लिख लिया आपने, three four five six seven eight nine ten. तो आप इस पर क्या हो गया, लिथियम, और यहाँ क्या हो जाएगा, बेरिलियम हो जाएगा, बेरियम हो जाएगा, कार्बन हो जाएगा, नाइट्रोजन हो जाएगा, ऑक्सीजन हो जाएगा, फ्लोरीन हो जाएगा और नियॉन हो जाएगा। देखिए आसानी से सेकंड पीरियड के एलिमेंट्स आपने क्या कर लिए, लिख लिए, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। फिर से देख लीजिएगा, थ्री से लेकर के टेन तक के एलिमेंट्स लिख लीजिएगा और उसके बाद उनके सिंबल्स लिख दीजिएगा, and these are the elements of second period. Okay, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ, यहाँ से देखिएगा, why do classify elements. Okay, कह रहा है कि जो एलिमेंट्स हैं उन्हें क्लासीफाई क्यों किया जाना चाहिए, what's the reason behind it. Okay, तो अगला देखते हैं, in Mendeleev's periodic table why were, why was three no mention, sorry why was, फिर से देख लीजिए, चलिए क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, in Mendeleev's periodic table why was there no mention of noble gases like helium, neon and argon. Okay, समझिएगा फिर से, तो मेंडलीव के पीरियोडिक टेबल में नोबल गैसेस, तो याद रखिएगा मेंडलीव के टाइम पीरियड में नोबल गैसेस के डिस्कवरी हुई ही नहीं थी, इसीलिए उन्होंने मेंडलीव, उन्होंने नोबल गैसेस के बारे में कोई भी बात अपने पीरियोडिक टेबल में नहीं बताई है। तो पहला, सबसे पहला क्लासिफिकेशन की, पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, अटेम्प्ट करते हैं, वाई वी क्लासीफाई एलिमेंट्स। तो ध्यान से समझिएगा, एलिमेंट्स को क्लासीफाई क्यों किया गया, तो आपको जनरल से वे में बता दूं, these are elements, okay, and, and on the basis of classification आप देख सकते हैं कि हर एलिमेंट्स को क्या किया गया, ग्रुप में डिवाइड किया गया है, ग्रुप में डिवाइड किया गया है, एंड हर एलिमेंट्स को क्या किया गया है, पीरियड्स में क्लासीफाई किया गया है। इस तरह से अगर आप आएंगे तो दिस इज पीरियड, ओके। और इस एलि-, इस, इस तरह से एलिमेंट को क्लासीफाई करने से फ़ायदा क्या है, फ़ायदा ये है कि अगर ऊपर के एलिमेंट्स को अगर आप स्टडी करते हैं तो सेम प्रॉपर्टी उनके नीचे के एलिमेंट्स के भी होती है। तो अगर एलिमेंट्स को क्लासीफाई किया गया है तो उसमें सेम एलिमेंट्स के एलिमेंट्स को क्या किया गया है, सेम ग्रुप में रखा गया है, एंड सेम एलिमेंट्स को सेम पीरियड में रखा गया है। तो इससे एलिमेंट्स को स्टडी करने में क्या हो जाएगी, आसानी हो जाएगी। तो आपको लिखना है तो आप यहाँ से देख सकते हैं, मैं क्वेश्चन आपको अच्छे से समझा देता हूँ। देखिए क्या है यहाँ से, different elements discover in the different time, time were found to possess the different physical and chemical properties. Okay, different physical and chemical properties, but it was difficult to study all the information or, or properties of these elements. Scientists started discovering some pattern in their properties to classify all the known elements in order In order to make their study easier. बस ये पॉइंट आपको अच्छे से समझ लेना बस, ओके। कह रहा है कि समय समय पर बहुत सारे अलग अलग तरह के एलिमेंट्स क्या किए गए, डिस्कवर किए गए, ओके। अलग अलग टाइम पे अलग अलग तरह के एलिमेंट्स खोजे गए, ओके। एलिमेंट्स के स्टडी को इजी बनाने के लिए एलिमेंट्स को क्या कर दिया गया, क्लासीफाई कर दिया गया। इससे क्या होगा, आसानी से on the basis of classification हम पर्टिकुलर एलिमेंट्स को अच्छे से समझ सकते हैं, ओके। इससे हमें किसी भी एलिमेंट्स को स्टडी करने में आसानी होगी। So elements are classified on the basis of their similar properties, okay, similar properties and, and dissimilar, dissimilar in properties, okay. अच्छा, आपको मैं सिंपली समझा दे रहा हूँ। जैसे आप स्कूल में पढ़ते हैं, किसे पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, तो आपने देखा होगा जब आप स्कूल में पढ़ते हैं तो स्कूल में क्या सभी बच्चे एक ही जगह बैठते हैं या अलग-अलग क्लास में बैठते हैं? आपको पता है कि टेंथ क्लास, जैसे कि जो आपकी क्लास है टेंथ क्लास है, तो टेंथ क्लास के स्टूडेंट टेंथ क्लास वाले क्लास में बैठेंगे, फर्स्ट क्लास के स्टूडेंट फर्स्ट वाली क्लास में बैठेंगे, और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट ट्वेल्थ क्लास में, और इलेवंथ क्लास के स्टूडेंट इलेवंथ क्लास में, ओके। इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि पर्टिकुलर क्लास में बैठने की वजह से अब हम आसानी से बच्चों को क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये इलेवेंथ क्लास का बच्चा, मान लीजिए कोई बच्चा है और उसके पेरेंट्स ने क्या कर दिया, उसको नीचे आकर के बुलाया कि हमारे बच्चे को बुला दीजिए। तो जब बोला जाएगा हमारे बच्चे को बुला दीजिए, तो सबसे पहले उनसे यही क्वेश्चन होगा कि आपका बच्चा किस क्लास में पढ़ता है और उस बच्चे का नाम क्या है, ओके। तो अगर मान लीजिए सपोज that उन्होंने बोला कि हमारे बच्चे को ब-, को बुला दीजिए, तो अब आया जी अगर उनको पता नहीं है तो हर क्लास में जा जा के बारी बारी से पूछेंगे, ओके। अगर नाम से पूछा बताया जाएगा, मान लीजिए उन्होंने उसका कुछ भी नाम बता दिया और क्लास नहीं बताया, तो अब उन्हें क्या करना पड़ेगा, सारी क्लास में जा जाकर बच्चे का नाम बोलना पड़ेगा कि इन, ये कौन है ये बच्चा। लेकिन अगर उन्होंने बता दिया कि मेरा बच्चा टेंथ क्लास में पढ़ता है और उसका नाम ये है, तो अब इससे फ़ायदा क्या होगा कि अब जो बुलाने वाला वो सीधे जाएगा टेंथ क्लास में और बच्चे का नाम लेगा और सीधे बच्चा अपने पेरेंट्स के पास पहुंच जाएगा। तो अब बुलाने वाले को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, क्यों? क्योंकि उसको पता चल गया है कि उसे एग्जैक्ट क्लास में कौन सी क्लास में जाना है। तो इससे क्या होता है, इसी तरह से एलिमेंट्स के क्लासिफिकेशन में भी होता है। तो जब एलिमेंट्स का क्लासिफिकेशन हो गया तो उससे एलिमेंट्स के बारे में पढ़ने में आसानी हो गई, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन नोबेल गैसेस से रिलेटेड है। तो नोबेल गैसेस आपको मैं बता दूं कौन कौन से हैं, helium, neon, argon, krypton, xenon and radon, okay. यह क्या है आपके नोबल गैसेस। अच्छा, ये जो नोबल गैसेस हैं ये कहाँ पाई जाती हैं, एटमॉस्फेयर में पाई जाती हैं। किसमें पाई जाती हैं, एटमॉस्फेयर में पाई जाती हैं। यस, यह सारी की सारी जो नोबल गैसेस हैं except R N, R N that means radon, radon के अलावा जितनी भी गैसेस हैं ये सारी की सारी गैसें एटमॉस्फेयर में पाई जाती है। रेडॉन क्या है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ओके। तो यह एटमॉस्फेयर में नहीं पाया जाता है, तो कंफ्यूज मत करिएगा, ओके। तो ध्यान से समझिएगा। अब जो क्वेश्चन था हमारा उसको समझ लेते हैं। क्या था, नोबेल गैसेस के बारे में नहीं बताया गया था। Noble gases like helium, neon, argon, krypton, krypton etcetera were not discover at the time of Mendeleev. यही तो मैंने बताया था कि मेंडलीव के टाइम पीरियड में नोबेल गैसेस की डिस्कवरी नहीं हुई थी, ओके। तो there were, uh, they were discovered later the Later as their they are inert and present in extremely low concentration in our atmosphere. देखिए यहाँ atmosphere. So after their discovery they were placed in a new group 18 in modern periodic table. Okay, मैं इसको आपको लोकेशन दिखा देता हूँ। ये देखिए पीरियोडिक टेबल है और पीरियोडिक टेबल में आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। पीरियोडिक टेबल में these are noble gases. Okay, ये हैं आपकी noble gases, helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. अच्छा, इनका ग्रुप कौन सा है? यह जो ग्रुप है आप देख सकते हैं यहाँ पर, यह जो ग्रुप है यह ग्रुप 18 है। कौन सा ग्रुप है? 18 ग्रुप में इनको पीरियोडिक टेबल में बिल्कुल राइट साइड में क्या किया गया, रखा गया। ओके, तो don't be confuse. तो अब आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया। चलिए अब आगे के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो ये क्वेश्चन भी हो गया, अब अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए अगले क्वेश्चन में देखिए कितना अच्छी बात है, 2012 एंड 18 में क्वेश्चन आया हुआ क्या है जरा देखते हैं। How do we follow following properties of elements of second period. ध्यान से देखिए बार बार कौन से पीरियड की बात चल रही है, सेकेंड पीरियड की बात चल रही है। तो क्या मैंने अभी आपको सेकेंड पीरियड बताया था, आप बता सकते हैं? Explain. Okay, how do the following properties of element of second period period change. Okay, second period change, explain. Metallic properties, आगे की बातें क्या है उसको देखते हैं। तो देखिए सेकेंड पीरियड के एलिमेंट्स की बात करते हैं, तो आपको फिर से रिकॉल करा देता हूँ। Second period, lithium 3, beryllium 4, boron 5, carbon 6, nitrogen 7, oxygen 8, fluorine 9 and neon 10। Okay, और नियॉन क्या है? Noble gases. ओके, ये बातें समझ में आ गई। तो these are, these are क्या है? सेकेंड पीरियड एलिमेंट्स हैं और इनकी प्रॉपर्टीज क्या करना है आपको डिस्कस करना है। ओके, अच्छा एक्सप्लेन मेटेलिक प्रॉपर्टीज डिस्कस करना है। क्या करना है? इसकी मेटेलिक प्रॉपर्टी डिस्कस करना है और उसके बाद इसकी क्या करना है, valency in relation of hydrogen भी क्या करना है, डिस्कस करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए मेटेलिक प्रॉपर्टी क्या होता है। मेटेलिक प्रॉपर्टी की बात करें तो याद रखिएगा मेटेलिक प्रॉपर्टीज, तो ध्यान से देखिएगा metallic, metallic property, okay, metallic property. देखिए पीरियोडिक टेबल में दो बातों पे आपको ध्यान देना है, एक देना है ग्रुप और एक देना है पीरियड, एक देना है पीरियड। ध्यान से समझ लीजिएगा मेरी बात। देखिए जब हम पीरियड की बात करेंगे तो पीरियड इन द सेंस हम टॉप टू बॉटम आ रहे हैं। क्या कर रहे हैं? टॉप टू बॉटम आ रहे हैं। और जब हम, जब हम ग्रुप की बात करेंगे, सॉरी, जब हम ग्रुप की बात करेंगे तो इसका मतलब हम कहाँ आ रहे हैं? टॉप टू बॉटम आ रहे हैं, यानी कि ऊपर से नीचे आ रहे हैं। जब हम पीरियड की बात करेंगे तो हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं। ओके, तो हमें क्या करना है, पीरियड में देखना है, ना कि ग्रुप में देखना है। लेकिन मैं समझा आपको दोनों दे रहा हूँ। देखिए जब ग्रुप में बात करते हैं तो याद रखिएगा अगर वह एस ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं, किसके हैं, एस ब्लॉक के एलिमेंट हैं, और हम ग्रुप की बात कर रहे हैं तो हमेशा मेटेलिक कैरेक्टर क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। और पीरियड में याद रखिएगा, किसी भी ग्रुप में याद रखिएगा, ध्यान से सुन लीजिए, ऊपर से नीचे जाने पर, टॉप टू बॉटम जाने पर मेटेलिक कैरेक्टर, कौन सा कैरेक्टर, मेटेलिक कैरेक्टर हमेशा इंक्रीज करेगा। चेक करिएगा, ध्यान से सुनिएगा, किसी भी ग्रुप में टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे आने पर मेटेलिक कैरेक्टर हमेशा इंक्रीज करेगा। क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। मेटेलिक कैरेक्टर हमेशा क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। अब आइए ग्रुप की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? ग्रुप की बात करते हैं। तो जब ग्रुप की बात करेंगे किसी भी ग्रुप में, याद रखिए ग्रुप तो हो गया, अब बात करते हैं पीरियड में। तो ध्यान से देखिएगा, और पीरियड में ही हमसे पूछा गया। ग्रुप तो मैंने आपको एक्स्ट्रा बता दिया कि टॉप टू बॉटम किसी भी ग्रुप में अगर आप ऐसे देखें, ये रहा आपका पीरियोडिक क्लासिफिकेशन। तो डियर स्टूडेंट्स, किसी भी ग्रुप में अगर आप ऊपर से नीचे आएंगे तो मेटेलिक कैरेक्टर क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। अब मेटेलिक कैरेक्टर इंक्रीज करने का क्या मतलब है, जरा मैं फिर से समझा देता हूँ आपको। जैसे अगर आपसे बोला गया लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और rubidium, these are four elements. Okay, these are four elements. अब आपसे मैं पूछूं in these elements which one is more metallic, check करिएगा which one is more metallic, तो your answer should be R B. Why? क्योंकि ये सबसे नीचे दिया हुआ। हमने आपको बताया कि metallic character top to bottom आने पर क्या करता है? इंक्रीज करता है। तो this one is more metallic, this one is more metallic, got it. तो यह क्या हो जाएगा? मोर मेटेलिक हो जाएगा। दिमाग में गया कि नहीं गया? तो ग्रुप में ऊपर से नीचे आने पर मेटेलिक कैरेक्टर क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। Now let's see, again check करते हैं, यहाँ से चेक करते हैं। अब हमें बात करनी है पीरियड की। किसकी बात करेंगे? पीरियड की बात करेंगे। तो ध्यान से समझिएगा, जिस तरह से ऊपर से नीचे जाने पर ग्रुप में मेटेलिक कैरेक्टर क्या करता है? इंक्रीज करता है, उसी तरह से लेफ्ट टू राइट किसी भी पीरियड में आप जब जाएंगे लेफ्ट टू राइट इस तरह से, तो मेटेलिक कैरेक्टर क्या करेगा? डिक्रीज करेगा। मेटेलिक कैरेक्टर डिक्रीजेस। दिमाग में बैठ गया कि नहीं बैठ गया? ऊपर से नीचे यानी कि ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाने पर मेटेलिक कैरेक्टर इंक्रीज करेगा, लेफ्ट टू राइट पीरियड में जाने पर मेटेलिक कैरेक्टर डिक्रीज करेगा। बस आपको यही समझना है बस। ओके, अब आप यहाँ से आंसर समझिएगा। यहाँ से देखिए, metallic properties on moving from left to right in period, atomic size of element decreases and their ionic potential increases, hence, hence electropositivity of metallic character decreases. Okay, क्या कह रहा है? मेटेलिक कैरेक्टर डिक्रीजेस। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ओके, मेटेलिक कैरेक्टर क्या करता है? डिक्रीज करता है। In the second period, in the second period lithium to beryllium, आप लिख दीजिएगा सेकेंड पीरियड में सीधे जैसे बोला गया second period, lithium, beryllium, boron, फिर उसके बाद कार्बन, नाइट्रोजन, फ्लोरीन और सॉरी फ्लोरीन है और neon, these are second period element. Okay, first से लिख दीजिएगा, in second period lithium and beryllium are more electropositive than carbon and carbon is more electropositive than fluorine. Okay, आगे समझ सकते हैं हम। Commonly element on the left hand side and bottom of the table are highly metallic, whereas element on the right hand side and top of the table are highly non metallic. Okay, चलिए नेक्स्ट आते हैं, वैलेंसी की बात करते हैं। वैलेंसी के रेफरेंस में देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ, valency, valency in relation to hydrogen. Okay, valency in relation to hydrogen की बात करते हैं। In relation with hydrogen the valency increases from one to one to four on moving from left to right in a period, then decreases from four to one. Okay, तो अब आप देखें लिथियम की बात करेंगे, ऐसे क्या था, लिथियम था, चेक करिएगा, मैं यहाँ से बता देता हूँ, ऐसे देखिए चेक करिएगा, यहाँ से बता रहा हूँ मैं, जैसे क्या था, लिथियम, बेरिलियम, बोरान, उसके बाद carbon, nitrogen, fluorine and neon. Okay, तो यहाँ से हाइड्रोजन के साथ क्या बनाएगा, एल आई एच बनाएगा, इसके साथ क्या बनाएगा, बी ई एच टू बनाएगा, इसके साथ क्या बनाएगा, बी एच थ्री बनाएगा। यानी कि यहाँ पर हाइड्रोजन की जो वैलेंसी है वो क्या है, एच प्लस है। ओके, यहाँ पर हाइड्रोजन की जो वैलेंसी है एच टू है, यहाँ पर जो हाइड्रोजन की वैलेंसी है एच प्लस थ्री है। और कार्बन में अगर आप देखें तो क्या हो जाएगा, सी एच फोर हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी, सॉरी, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन एच थ्री हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एन एच थ्री, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एफ एच हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, बनेगा ही नहीं, इसके साथ बनेगा नहीं। अच्छा, ऑक्सीजन छूट रहा है तो यहाँ पर भी एच टू ओ हो जाएगा। आगे बात सुने,
तो ये हो जाएगी हाइड्रोजन के रेफरेंस में इसकी क्या हो जाएगी, बैलेंसीज हो जाएगी। ओके, तो अब आप यहाँ से देख सकते हैं क्या कहा जा रहा है, यहाँ से आप चेक कर लीजिए। In, in relation with hydrogen the valency increases, increases from 1 to 4 on moving left to right in the period, then decreases from, then decreases from 4 to 1। तो चेक कर लीजिए, मैं यहाँ से आपको समझा देता हूँ। देखिए लिथियम में क्या है, हाइड्रोजन, आपको मैंने बताया कि लिथियम एच दिया हुआ है, तो जब आप इसको ब्रेक करेंगे एल आई प्लस और एच माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ इसकी बैलेंसी कितनी होगी, 1 होगी। यहाँ पर देखिए इसकी बैलेंसी क्या होगी, 2 होगी। यहाँ पर क्या है, 3 है, यहाँ पर क्या है, 4 है, फिर उसके बाद 3 2 1 हो जाएगा। ओके, यानी कि एक टाइम क्या कर रहा है, 4 तक जाने पर क्या कर रहा है, 1 टू 4 जाने पर क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, और अगेन क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। ओके, तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। अगली वीडियोस में हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर 4 के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए एक एक चीज़ आपको मैं क्या कर रहा हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो इसे अब भी नोट्स हैं, अगर आप चाहें तो इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं, और इतना ही लेकर के आना है, जो चीज़ें थोड़ा बहुत भी जो चीज़ें इंप्रूव करनी है तो मैं आपको बात बात में क्या कर रहा हूँ, बताता चल रहा हूँ। इससे क्या होगा कि एक आपका प्रॉपर नोट्स तैयार हो जाएगा और इन्हीं को रट करके जाइए। देखिए एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस की खास बात क्या होती है, ये क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट किए जाते हैं। ओके, तो इन क्वेश्चंस को क्या करिएगा, आप अच्छे से पढ़िएगा और इसी तरह से अपना लेवल बना के रखिए। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, ताकि जैसे आपको फ़ायदा मिल रहा है बाकी लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल चुके, मिल सके। ओके, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। Thank you so much.